नमस्कार साथियों, आज हम बात कर लेते हैं दुबई से रिलेटेड। जी हाँ, दुबई की भाई मैं जहाँ तक देख रहा हूँ यार, पता नहीं लोग दुबई में भी गलत काम तो होते हैं, नो डाउट। सबसे ज़्यादा शराब माफिया, जी हाँ साथियों, दुबई में शराब कारोबार होता है और पुलिस की नज़रों से इसको बच के किया जाता है और काफ़ी सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। और सबसे ज़्यादा मुझे लगता है पाकिस्तानी लोग शराब का धंधा ज़्यादा करते हैं, क्योंकि ये एग्जाम्पल नहीं, मैं प्रूफ के साथ बात बताऊंगा कि चार पाकिस्तानी, दो नेपाली और एक इंडियन, यानी सात लोगों ने मिलके इंडियन बंदे पे हमला कर दिया, उसको घायल कर दिया। जी हाँ, डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले भी पेज को फॉलो कर लें ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। बता दूं ये न्यूज़ 8 अक्टूबर, जी हाँ 8 अक्टूबर की ये न्यूज़ है। इसमें एक बंदा इंडियन था और चार पाकिस्तानी बंदे थे, दो नेपाली थे, एक इंडियन बंदा था। ये सात लोग मिलके शराब बेचने का अवैध यानी इलीगल काम कर रहे थे। जी हाँ, और एक जो बंदा था ये जहाँ रहता था, ये लोग वहीं पे शराब बेचने का काम करते हैं। और मुझे जहाँ तक लगते हैं भाई खरीदने वाले भी बहुत हैं। मैंने यहाँ पे देखा, क्या देखा भी है कि होम डिलीवरी होती है। जी हाँ, होम डिलीवरी हो जाती है कि भाई आपको कितनी शराब चाहिए, लोग रूम पे आके दे के जाते हैं। ऐसा दुबई में गलत काम होता है। शराब बेचना यहाँ पे इलीगल है, बिल्कुल मना ही है, लेकिन फिर भी लोग पैसा कमाते हैं और पैसा कमाने के चक्कर में गलत काम करते हैं। हालांकि वो एक अलग बात है कि जब वो फंस जाते हैं तो उनका पत्ता साफ हो जाता है, फिर वो इंडिया या पाकिस्तान पहुंच जाते हैं और वहीं पड़े पड़े फिर रहते हैं, वो वहीं मजदूरी करने का उनका होता है सिस्टम। ये बता दूं मैं, ये सात बंदे वहां पे दारू बेच रहे थे। इंडियन जो बंदा था उन्होंने उनकी शिकायत कर दी पुलिस से। जी हाँ, और उनका जो गाड़ी का नंबर था उनका नंबर नोट करके पुलिस को दे दिया। अब, अब उनको कैसे पता चला ये एक अलग ही मैटर हो जाएगा कि उनको ये पता लग गया कि इस बंदे ने हमारी शिकायत की है, क्योंकि वो बंदा उनको जानता था, उसके इलाके में रोज़ वो आते थे शराब बेचने के लिए। ठीक है, गाड़ी से गाड़ी से इतना शराब, सात बंदे हैं तो गाड़ी तो रखेंगे ना, सीधी सी बात है। गाड़ी भर के कैसे भी वो शराब लाते थे और उनको उनको जैसे ही पता लगा कि इस बंदे ने हमारी शिकायत की है तो उसको डंडों से पीट पाट दिया, बढ़िया तरीके से रोड पे गिरा के घायल कर दिया। उनकी जेब से पंद्रह सौ दराम थे वो भी निकाल ले गए। फिर उसने पुलिस को फ़ोन किया। उनको यह तो उन मूर्खों को समझना चाहिए कि अभी तो हम साथ हैं, ये अकेला है, कोई बात नहीं, इसको मार लेते हैं, लेकिन बाद में क्या होना है, बाद का नतीजा अगर वो सोचते तो मुझे नहीं लगता वो गलत काम करते। यहाँ तक भी ठीक था, वो शराब का काम कर रहे थे, उन्होंने पुलिस को शिकायत कर दी, लेकिन मारना पीटना डबल केस बनता है। फिर पुलिस ने उनके उनका हॉस्पिटल उनका ट्रीटमेंट करवाया, फिर उनके पीछा करके उन्होंने उनको पकड़ लिया, क्योंकि गाड़ी का नंबर उन्होंने बता दिया। गाड़ी नंबरों से आपको पता है दुबई में आराम से बंदा ट्रेस हो जाता है। सातों बंदों को पुलिस ने पकड़ के जेल में डाल दिया। उनके ऊपर दो मुकदमे, शराब तस्करी का मुकदमा लग गया, प्लस मारपीट जानलेवा हमले का मुकदमा लग गया। उनको कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने उनको एक महीने की सज़ा सुनाई। सज़ा कम थी यार, इंडिया में तो ज़्यादा होती सज़ा, इस सिस्टम में एक महीने की सज़ा सुना दी। अब जैसे ही उनकी सज़ा पूरी हो जाएगी पासपोर्ट पे ठप्पा लगाया, डिपोर्ट का, black list and go to your home, home country Pakistan, Nepal, India, जहाँ कहीं भी हो आप निकलो यहाँ से। फिर वहाँ पे जाके चेजा चेजा मजदूरी करना भाई, यही है, क्योंकि लेबर कैटेगरी के लोग ये ज़्यादा काम करते हैं जो मजदूरी वाले होते हैं। फिर आपके पास वहाँ पे काम क्या बचेगा? आप कंस्ट्रक्शन का जॉब करना इंडिया में बहुत, पाकिस्तान में भी मिल जाएगा, इंडिया में मिल जाएगा। दुबई में अच्छे से मजदूरी कर रहे थे लेकिन वो अच्छी नहीं लगी आपको। मारना पीटना, शराब बेचना, एक तरह से देश को बदनाम करना। पेपर में आई है कि चार पाकिस्तानी, दो नेपाली, एक इंडियन। क्या ये कोई बड़े कोई बाप का नाम तो निकला नहीं इससे, आप लोगों का देश का नाम खराब होता है। तो ऐसे लोग कुछ बैठे हैं, तो इन लोगों से आपको बचने की ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि ये लोग गलत कर रहे हैं तो उनकी आप शिकायत करें, ठीक है। आप सामने नहीं आना चाहते तो इनडायरेक्टली आप पुलिस को कॉल करें, उनसे सूचना दें, पुलिस अपने आप उनको गिरफ्तार करके अंदर कर लेगी। आपको करने डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। और मैं तो बोलूँ भाई, जो गलत कर रहे हैं उनको पकड़ा पकड़ो के अंदर डलवाओ ना यार, ताकि आपका नाम खराब कर रहे हैं, समाज का नाम खराब कर रहे हैं, अपनी देश का नाम खराब कर रहे हैं, चाहे इंडियन हो पाकिस्तानी, क्या फ़र्क पड़ता है। गलत तो गलत है। बस ये जानकारी देनी थी। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।